दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज हम एक ऐसी कंपनी के बारे में चर्चा करने वाले हैं जिसका नाम है xelpmoc। xelpmoc design and tech company का नाम है। इसकी शुरुआत हुई थी 2015 में by Sandipan Chattopadhyay. xelpmoc is engaged in providing professional and technical consulting services with focus on product development, data science and analytics. Mister Sandipan Chattopadhyay साहब पुराने जो है खिलाड़ी हैं। देखिए अलग-अलग कंपनियों में इनका, इनके पास एक्सपीरियंस अगर देखें, जस्ट डायल में भी थे चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर के तौर पे, और इन्होंने अपनी टीम बनाई है। और उस टीम में अगर आप देखेंगे तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में तुषार द्विवेदी साहब है, संदीपन चट्टोपाध्याय साहब CEO and founder, Srinivas Kura founder whole time director हैं, जैसन जोश, ये सारे नाम हैं बड़े-बड़े जो इस कंपनी को अपनी सर्विसेज दे रहे हैं। 86 टीम मेंबर्स हैं, 48 क्लाइंट्स हैं, 4 सिटी ऑपरेशंस हैं। और ये कंपनी अगर देखें किस प्रकार से काम करती है, देखिए टेक्नोलॉजी तो प्रोवाइड करती ही करती है, साथ ही साथ जैसे कि उदाहरण के लिए अगर मैं कहूँ कि आप कोई अपना स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं, कोई अपनी एप्लीकेशन शुरू कर रहे हैं, वेबसाइट शुरू कर रहे हैं, हो सकता है कि वो कोई भी हो सकता है, एजुकेशन फील्ड में हो सकता है, लॉजिस्टिक्स में हो सकता है, कुछ भी आप करने जा रहे हैं तो उसमें आपको कहीं ना कहीं तकनीकी सहायता चाहिए होता है। तो ये कंपनी जो है तकनीकी सहायता प्रोवाइड करती है, टेक्नोलॉजी आपको देती है, इनके इंजीनियर्स आपके लिए काम करते हैं। हो सकता है कि आपका भी स्टार्टअप हो तो आपके पास उतने पैसे ना हो, तो जो भी आप सर्विस लेते हैं, जो भी आप सेवा लेते हैं इनसे, जितना पैसा आप दे पाएँ दे पाएँ, अदरवाइज़ ये क्या करेंगे, आपको जो है ये आपसे उसके बदले इक्विटी ले लेंगे, यानी कंपनी में जो है हिस्सेदारी आपसे ले लेंगे उतने मेहनताना की, ठीक है। तो ये सर्विस भी तभी देते हैं जब इनको लगता है कि हाँ ये बिजनेस मॉडल अच्छा है आपका, ये स्टार्टअप हो सकता है कि सक्सेसफुल हो भविष्य में। हालांकि स्टार्टअप मोस्टली देखा जाए तो बहुत शुरू होते हैं लेकिन उतना सक्सेस नहीं हो पाते हैं। लेकिन इस केस में अगर देखा जाए, इस कंपनी केस में, तो कुछ ऐसी कंपनियां जैसे कि फोर्टिगो, इन्होंने जैसा कहा entered into a joint venture agreement with Fortigo network logistics. Fortigo एक लॉजिस्टिक्स कंपनी है, जैसा कि ट्रक वगैरह कहीं से भी रहें तो सामान इधर उधर से आपको जो है ट्रांसपोर्ट करते हैं। और इसकी जो लिस्टिंग हुई थी यहाँ पे लिखा हुआ 2019 में, got listed on BSE and NSE. Woovly becomes fifth xelpmoc company to get institutions funding. Woovly में भी इनकी अच्छी खासी होल्डिंग है और उसको जो है काफ़ी अच्छी फंडिंग भी मिल रही है। 2021 में board approval start international operations, यानी कि अब सिर्फ भारतवर्ष ही नहीं बाहर भी जो है ये काम करना शुरू कर रही है। तो ये कंपनी के लिए अच्छी चीज़ है। What we do focus on building the next generation of technology in artificial intelligence and machine learning space with a keen interest in natural Language processing and data analytics. We work with governments, business, individual and startups and help them to take advantage of their data as technology partners and consultants. अब आप कह रहे होंगे पॉलिटिकल को किस प्रकार से फ़ायदा पहुंचाते हैं। देखिए यहाँ पे स्पष्ट लिखा हुआ कि our unique solutions in technology and data science aim to help governments in their endeavours to run the country. PSUs यानी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स जो कंपनियां हैं to manage their businesses and political parties to stay more connected with people on the ground. अभी आपने हाल में सुना होगा कि माननीय उच्च न्यायालय इलाहाबाद के उन्होंने कहा था कि गवर्नमेंट जो है इस चीज़ पे विचार करे कि इलेक्शंस अगर टाल दिए जाएं, क्योंकि कोविड बढ़ रहा है और पिछले द्वितीय वेव में भी इलेक्शंस थे तो काफ़ी लोगों की जो है कोविड हुआ था। तो इस मौके पे जब हाई कोर्ट ने कहा तो आपने एक चीज़ नोटिस किया कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी तत्काल टीवी पे आए थे और उन्होंने ये स्पष्ट कहा था कि अब युवाओं को जो है वैक्सीनेशन लगेगी और कुछ ऐसे भरोसा दिया था। उसके पश्चात एक भी पॉलिटिकल पार्टीज़, कोई भी पार्टी का आप ले लीजिए, किसी ने भी विरोध नहीं किया कि नहीं इलेक्शंस टलने चाहिए, क्योंकि सभी लोगों का अरबों रुपया लगा हुआ है, रैलीज में खर्च हो रहे हैं, इलेक्शंस कैंपेन में खर्च हो रहे हैं। और यही कारण रहा कि अगर जो अरबों रुपया बह रहा भारतवर्ष में, उस अरबों रुपए में अगर ऐसी कंपनियों को जो वर्चुअल रैली को लेके जो है और ज़्यादा फोकस हो सकती हैं, क्योंकि अभी इलेक्शन के जो है मुखिया थे उन्होंने कहा था कि जो है अब पंद्रह तक जो है वर्चुअल रैली ही कर सकेंगे, उसके बाद स्थिति देखी जाएगी। तो मुझे लगता है अभी और एक्सटेंड होगा। तो यही कंपनियां जो है टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करती हैं, ऐसी और भी कई कंपनियां होंगी, तो ये भी कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है। तो कहीं अरबों रुपए में बहते बहते कुछ एक दो लोटा पानी इधर भी खिसक गया तो ये कंपनियों को काफ़ी अच्छा खासा फ़ायदा होगा। तो मेनली आप समझ गए कि कंपनी का कामकाज कैसा है। एक तो सर्विस प्रोवाइड करती है, टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस, प्लस स्टार्टअप्स में निवेश भी करती है। इनको जो कंपनियां पसंद आती है उसमें निवेश करती हैं, चाहे अपना नॉलेज दें उसके बदले इक्विटी ले लें, या फिर जो अपना नॉलेज दे के उससे पैसा लेती हैं। अब देखिए यहाँ पे फोर्टिको हो गया, मीहब हो गया, ये सब जो है इनमें कभी छोटी छोटी अमाउंट इन्होंने लगा रखी थी, आज इनकी वैल्यू बहुत बड़ी हो गई। स्नैप हंट हो गया, वुवली हो गया, पेंसिल हो गया, ये सारे जो है कंपनियों में ये इनकी अच्छी खासी होल्डिंग है। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा अगर मैं ईच एंड एवरी कंपनी के बारे में बताऊंगा, लेकिन आप देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं ग्यारह हज़ार रुपये कहाँ फोर्टिको में लगे थे और उसमें कितने करोड़ की वैल्यू हो गई। तो पूरा चार्ट में दिया हुआ है 2021 तक के स्थिति में क्या वैल्यूएशन है इस कंपनी की। तो आप बिल्कुल आप इस पर नज़र डाल सकते हैं, इनकी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। कंपनी का जो स्टॉक प्राइस आज की तारीख में चल रहा है, आज मकर संक्रांति है, आपको जो है सभी को शुभकामनाएं। और चार सौ एक रुपये की प्राइस पे जो है ट्रेड हो रहा है। वर्तमान समय चौदह जनवरी ग्यारह बज के तिरपन मिनट है।
और यदि देखें आप एक वर्ष में रिटर्न वाइज अगर देखते हैं उनतीस प्रतिशत यानी तीस परसेंट के आसपास रिटर्न मिल रहे हैं, जो कि ठीक है। और इस पर हमने जब शुरू में वीडियो बनाया था एक, उस समय इसका भाव ढाई सौ के आसपास था, तो कहीं ना कहीं रिटर्न आपको मिल रहे हैं। और कब बनाया था इसका पहला वीडियो हमने? अप्रैल में, अप्रैल में बनाया था। अप्रैल के बाद अगर देखें तो अभी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, अभी कम से कम आठ महीने हो गए। आठ महीने में ढाई सौ से अगर देखें हाई बना चुका है पाँच सौ तेरह का, और उससे अभी नीचे गिर के जो है चार सौ के आसपास ट्रेड हो रहा है। तो काफ़ी वोलेटाइल रहता है ये, कभी भी गिरावट आती है तो सीधे साढ़े तीन सौ पे पहुंच जाता है। साढ़े तीन सौ से ज़्यादा है कि इसका जो फेयर वैल्यू अगर देखें, जो एंट्री लेने वाला सही प्राइस होगा वो साढ़े तीन सौ से चार सौ के बीच में, अगर तीन सौ पचहत्तर के आसपास, क्योंकि इन्होंने कुछ इक्विटीज़ जो है जो फंडिंग रेस की है तीन सौ पचहत्तर रुपये पर शेयर के हिसाब से, यहाँ प्रेफरेंशियल बेसिस पे जो है इन्होंने दस रुपये फेस वैल्यू के हिसाब से सेवन पॉइंट टू लाख इक्विटी जो है इशू करके वहाँ पे फंड रेस किया है। धीरे धीरे एक भविष्य के लिए एक्युमुलेशन किया जा सकता है, वो भी तब जब आपको लगे, क्योंकि स्मॉल कैप की कंपनी है। अगर देखें पाँच सौ चौरासी करोड़ की market कैपिटल है, तो यहाँ पे जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो 142 का है और प्राइस टू बुक रेशियो 9.88। तकनीकी रूप से अगर हम देखते हैं, किसी साइट पे भी देखेंगे तो वही बता पाएगा जो उसमें उपलब्ध होंगे। लेकिन अगर हम एक अलग तरीके से सोचें अपनी भावनात्मक रूप से, क्योंकि हम देखते गाड़ियों का ये नहीं देखते कि बाहर से वो पूरी डेंट पेंट है, अच्छे टायर्स लगे हैं, अच्छी चमक, इंजन कैसा है, तो वो खोल के देखने की कोशिश करते हैं। तो हमें कंपनियों का इंजन जो है उसकी आत्मा देखनी पड़ेगी। तो आत्मा में अगर हम आ जाते हैं तो फाइनेंशियल ट्रेंड पहले आप देखिए, देखिए इनका काम क्या है। पहले सबसे पहले आप देखिए कि इनका इनका रेवेन्यू कैसा, कंसिस्टेंट बढ़ रहा है कि नहीं। रेवेन्यू मतलब जो भी इनकी टोटल जो है टर्नओवर होता है बिजनेस का, इनकम होती है, जो भी काम काज करते हैं। तो यहाँ पे 2018 के वित्त वर्ष में थी पाँच करोड़ पैंतालीस लाख अगर देखें, 2019 में छः करोड़ तीस लाख और 2020 में नौ करोड़ चालीस लाख और 2021 के वित्त वर्ष में अगर देखते हैं पंद्रह करोड़ उन्नीस लाख। ठीक है, तो तीन साल यानी 2018, 19, 20 में अगर आप प्रॉफिट में देखेंगे तो यहाँ पे रक्तपात दिख रहा है आपको लाल के निशान पे। उसका कारण है कि रेवेन्यू तो कंसिस्टेंट आ रहा है, लेकिन चूंकि इतने ज़्यादा स्टार्टअप्स हैं, इतने ज़्यादा कहीं ना कहीं इन्वेस्ट कर देते हैं, इसलिए इनके मैनेजमेंट का कहना है कि जो लोग ये सोच के इस कंपनी में निवेश कर रहे हैं कि तुरंत जो है तुरंत जो है इस चीज़ का लाभ मिलने लगे, उनको जो है अप्रिसिएशन मिलने लगे, बजाय इस चीज़ पे फोकस करें कि कंपनी आगे चल के उसकी वैल्यू क्या होगी। क्योंकि जिस प्रकार से ये अलग-अलग कंपनियों में निवेशित हैं, अगर उनकी वैल्यू बढ़ रही है, चाहे फोर्टिगो की, चाहे मीहब की या वोबली की, तो इस कंपनी की भी होल्डिंग है उसमें, तो वो अलग तरीके से एक देखने वाला पैरामीटर होता है। तो यहाँ पे बॉटम लाइन में तो आपको नहीं दिखा रहा, हालांकि वित्त वर्ष 2021 में यहाँ पे जो चार करोड़ का मुनाफा निकालने में कामयाब रहे, एक्सपेंशन चल रहा है, तो एक दो क्वार्टर में मुझे लगता है कि इस प्रकार से तकल्लुफ़ रहेगा, तो बहुत जल्द इसमें जो है बहुत ज़्यादा पैसा या फिर आपको जो है स्टॉक प्राइस बढ़ने के चांसेस कम रहेंगे। लेकिन ये तो ध्यान देने वाली बात है कि रेवेन्यू एटलीस्ट बढ़ रहा है। कुछ कंपनियों का आप देखते होंगे प्रॉफिट आए चाहे ना आए, रेवेन्यू भी नहीं आता।
टोटल प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है देखिए 54.41 परसेंट है, म्यूचुअल फंड्स इसमें 0.44 परसेंट है, एफ I I जिसमें देखिए 13.06 परसेंट है और रिटेल एंड अदर्स हैं 32.08 परसेंट। अब देख रहे हैं हम यहाँ पे जब से इसकी लिस्टिंग हुई है, आप देखिए 2019 में लिस्टिंग हुई थी और लिस्टिंग के बाद आप देखेंगे कि एटलीस्ट इन 19, 20 और 21 तीन साल से ज़्यादा हो चुके हैं। इन तीन साल में अगर रिटर्न वाइज देखते हैं तो यहाँ पे 575 प्रतिशत के रिटर्न आपको मिल रहे हैं, यानी कि जो भी शुरू से इसमें जो है निवेशित रहा होगा उनको पौने छः सौ परसेंट के आसपास के यहाँ पे रिटर्न मिल रहे हैं। एक छोटी कंपनी है तो मैं यही कहूँगा कि इस कंपनी में आप अपनी रिसर्च कीजिए, अपनी स्टडी कीजिए। पहले भी मैं इस पे वीडियो बना चुका हूँ, आप जाके देख सकते हैं। मैं इसका कार्ड्स पर लिंक भी दे दूँगा। कंपनी का मुख्य व्यवसाय आप समझ गए कि एक तो टेक्नोलॉजी सर्विसेज प्रोवाइड करती है अलग अलग इंडस्ट्रीज़ को, दूसरा स्टार्टअप्स में निवेश करती है, उनको सर्विस भी देती है। तो ये दोनों को अगर आप समझ गए कि क्या भविष्य इसका उज्जवल हो सकता है, कोई भी कंपनी अगर बहुत ज़्यादा ग्रोथ कर गई, बहुत ज़्यादा हिट हो गई, सुपर हिट हो गई, मान लीजिए बहुत सारी ऑनलाइन वेबसाइट्स हैं, अगर आप देखें जैसे कि इन्फोएज कंपनी है, उसके आप देखेंगे, चाहे जोमेटो हो, आप जोमेटो की वैल्यूएशन देखिए, उसको काफ़ी अच्छी खासी वैल्यू मिली थी। इस तरीके से नौकरी डॉट कॉम हो गई या अन्य वेबसाइट्स की जो है मालिकाना हक है। इस तरीके से ये भी कंपनियां अलग अलग स्टार्टअप्स में निवेश कर चुकी है और करती रहती है भविष्य में भी। तो अगर कभी कोई कंपनी ज़बरदस्त हिट हो गई, अच्छी वैल्यूएशन मिली, तो ये कंपनी की भी होल्डिंग है तो इसको भी काफ़ी फ़ायदा होगा, इसकी भी वैल्यूएशन बड़ी मानी जाएगी। यही कि हो सकता है कि आपको आने वाले कुछ समय में फिर भी जो अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को ना मिले, बट अगर रेवेन्यू लगातार ग्रोथ हो रही है और कंपनी की वैल्यूएशन भी बढ़ रही है जहाँ जहाँ होल्डिंग है, तो मुझे लगता है कि वहाँ पे निवेश करना चाहिए। बाकी आप भी स्टडी कीजिएगा, आपके कोई विचार हों, सुझाव हों, कमेंट बॉक्स में रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।